हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical vats. तो दोस्तों आज है संडे, संडे का मतलब फंडे। आप लोग भी घर में बैठ के आज फन ही फन करते रहो। और दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं आप लोगों के लिए हर एक संडे को इसी चैनल पे एक क्यू एन ए वाला वीडियो तो यहाँ पे जरूर अपलोड करता हूँ। तो अगर आप लोग को कोई भी क्वेश्चन पूछना हो, किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछना हो तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलें। मैं नेक्स्ट संडे को जब इसी चैनल पे क्यू एन ए वीडियो को यहाँ पे अपलोड करूंगा तो यहाँ पे आप सभी का क्वेश्चन को पिक कर लूंगा। और दोस्तों मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने मेरा दूसरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है या फिर कमेंट में दे रखा है, तो आप लोग वहां पे जाके मुझे सपोर्ट कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब करके। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बोलते हैं पीयूष भाई, ये बोलते हैं हाय भाई, हेलो भाई कैसे हो जरूर बताना। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं मुकेश भाई, ये पूछते हैं 15K बेस्ट मोबाइल। तो भाई 15K में बहुत सारा बेस्ट मोबाइल है, मतलब कि अंडर 15,000 में रियलमी 9 ले सकते हो, ये हाल ही में लॉन्च हुआ है। अगर आपको एक एमोलेड डिस्प्ले के साथ फ़ोन चाहिए तो यहाँ पे आप माइक्रोमैक्स इन नोट 2 ले सकते हो, या फिर अगर आपको ऑफर में चाहिए तो आप realme 8 ले सकते हो। अगर आपको 5G phone चाहिए अंडर 15,000 में तो आप ये फ़ोन ले सकते हो पोको M4 Pro 5G। लेकिन आपने अपना यूजेज बताया ही नहीं। खैर मैंने आपको यहाँ पे ऑप्शन दे दिया, आपको जो पसंद है, मतलब लॉन्ग टर्म यूजेज के लिए आपको चाहिए तो आप यहाँ पे 5G के साथ भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे ये नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं तपस भाई, ये पूछते हैं Realme X7 Max price कितना होगा holi sale में। भाई अभी already big saving day sale चालू है फ्लिपकार्ट पे, तो अभी Realme X7 Max में हम लोगों को कोई भी डिस्काउंट नहीं है। लेकिन आप बिग सेविंग डे सेल का 15 तारीख मतलब कि 15 मार्च और 16 मार्च को रेडी रहना, हो सकता है कि Realme X7 Max में हम लोगों को ऑफर मिल सकता है। क्योंकि देखिए इलेक्ट्रॉनिक सेल जब पिछले बार आई थी तो हम लोगों को सेल के लास्ट दिन में ही ऑफर मिल रहा था Realme X7 Max में। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कि आप सेल का आखिरी दिन वेट कर सकते हो, हो सकता है ऑफर आ भी जाए ये, या फिर ये भी हो सकता है नहीं भी आए, तो आपको यहाँ पे एक बार ज़रूर चेक करना है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं डोरीमोन हिनबी गेमिंग, ये पूछते हैं Redmi Note 10s A6A हाया का पोको M4 Pro हाया प्लीज रिप्लाई। भाई मैं आपका यहाँ पे क्वेश्चन शायद नहीं समझ पा रहा हूँ, शायद आप पूछना चाह रहे होंगे कि आपको Redmi Note 10s buy करना है या फिर Poco M4 Pro buy करना है, मतलब आप कंफ्यूज हैं। तो शायद मेरे विचार से अगर 5G phone चाहिए तो Poco M4 Pro के साथ आप जा सकते हैं, अगर 4G phone चाहिए तो यहाँ पे Redmi Note 10s भी ले सकते हैं। वैसे मैं आपका यहाँ पे अच्छे से क्वेश्चन नहीं समझा तो आप यहाँ पे फिर से कमेंट करके मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं भारत भाई, ये पूछते हैं Vivo V twenty three Holi sale कितने का मिलेगा, प्लीज़ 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 रिप्लाई। तो भाई मैं आपको यहाँ बोलना चाहूँगा कि वीवो वी ट्वेंटी थ्री में अभी ओनली कार्ड डिस्काउंट ही अवेलेबल है। शायद अभी एस बी आई का कार्ड से ऑफर मिलना स्टार्ट हो चुका है, तो यहाँ पे आपके पास एस बी आई का कार्ड है तो एक बार आप जाके चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं पागल भाई। भाई मैं पागल नहीं बोल रहा हूँ, इनका नाम है पागल, आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये बोलते हैं Realme eight to सोलह हज़ार में मिल रहा है। तो भाई मैं आपको बोलना चाहूँगा कि हाँ मिल रहा था Realme 8 सोलह हज़ार में, लेकिन अभी बिग सेविंग डे सेल चालू है फ्लिपकार्ट पे, तो अभी आपको यहाँ पे Realme 8 मिलने वाला है प्रीपेड में या फिर एक्सचेंज में मात्र साढ़े तेरह हज़ार रुपये में। तो अगर आपको लेना था तो अभी आप परचेस कर सकते हो Realme 8 को। वैसे पिछले सेल में हम लोगों को तीन हज़ार का ऑफ था प्रीपेड में या फिर एक्सचेंज में। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं प्रियांक भाई, ये पूछते हैं जय हिंद भाई। जय हिंद। मेरा फ़ोन में फेसबुक ऐप नहीं है, लेकिन मैं सेटिंग में बैटरी यूज़ में देखता हूं तो फेसबुक सर्विसेज लिखा हुआ होता है और वो बैकग्राउंड में सेवन टू एट आवर्स रोज़ का यूज़ बता रहा है। क्या फ़ोन हैक हो गया है? Please take my question brother, I am worried about it. तो भाई मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आप एक बार फ़ोन को अपना रीसेट मार के देखो, हो सकता है कि रीसेट मारने के बाद ठीक हो जाए। अगर आपका ये प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो यहाँ पे एक बार आप सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हो या फिर कस्टमर केयर से बात कर सकते हो। वैसे मेरे विचार से ये तो प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए, लेकिन एक बार रीसेट मार के देख सकते हो, उसके बाद फिर आप कमेंट करके मुझसे सवाल पूछना। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं लावोनी, ये पूछते हैं iQOO Z3 में कितना ऑफर रहेगा होली में। तो मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि अभी फैब फोन फेस्ट चालू है अमेजोन पे, तो अभी आपको यहाँ पे iQOO Z3 में टोटल चार से पाँच हज़ार का डिस्काउंट अवेलेबल है। तो अगर आपको COD में लेना है तो आपको यहाँ पे कूपन को अप्लाई करना है। अगर आप कूपन को अप्लाई करते हो अमेजोन पे जाके तो COD में आपको यहाँ पे मिलने वाला है साढ़े सोलह हज़ार रुपये में। अगर आपके पास कार्ड है HDFC का तो यहाँ पे आपको एक से डेढ़ हज़ार का और ऑफ मिल जाएगा, मतलब कि पंद्रह या या फिर साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये से iQOO Z3 को बाय कर सकते हो। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं कन्हैया भाई, ये पूछते हैं मैं जब स्विच ऑफ करके चार्जिंग पर लगाता हूँ तो ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाता है, क्या ये कोई फॉल्ट है? प्लीज़ रिस्पॉन्स ज़रूर करना भाई, जिनके पास Realme 8 है वो प्लीज़ रिस्पॉन्स कीजिए। मतलब कि अभी सभी के साथ Realme 8 में अजीब अजीब प्रॉब्लम आ रहा हो सकता है कोई बग हो, तो यहाँ पे आप भी रीसेट करके देख सकते हो अपना फ़ोन। अगर रीसेट करने में ठीक नहीं हुआ तो आप यहाँ पे एक बार सर्विस सेंटर जाके चेक करा सकते हो। तो एक बार आप यहाँ पे सर्विस सेंटर जा सकते हो, लेकिन पहले अपना मोबाइल रीसेट कर लेना, उसके बावजूद ठीक नहीं होता है तो उसके बाद ही आप यहाँ पे सर्विस सेंटर जाना। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं राजू भाई, ये पूछते हैं realme 8 पर कितना डिस्काउंट मिलेगा? तो भाई अभी realme 8 का सारे ही वेरिएंट में टोटल ढाई हज़ार का ऑफ है प्रीपेड में या फिर एक्सचेंज में। तो अभी आपको यहाँ पे खरीदना है तो आप अभी खरीद सकते हो realme 8 को। और आपके पास SBI का क्रेडिट कार्ड है तो आप लोगों को एक्स्ट्रा भी इस फ़ोन में साढ़े सात सौ का ऑफ मिलने वाला है। मतलब कि SBI का क्रेडिट कार्ड लगाते हो तो आपको यहाँ पे टोटल बत्तीस सौ पचास का ऑफ मिल जाएगा। वैसे प्रीपेड में कर लो अगर आपके पास SBI credit card नहीं भी है तो। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं भौकाल भाई, ये पूछते हैं Redmi Note 10s gaming कैसा है? तो भाई मैं बोलना चाहूँगा इसमें मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर है और अंडर फिफ्टीन थाउजेंड में बहुत सारा फ़ोन है जिसमें मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर है ना, शायद इसमें जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर है, सॉरी मैंने गलती से बोल दिया जी नाइन्टी सिक्स। वैसे जी नाइन्टी फाइव और जी नाइन्टी सिक्स में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, तो यहाँ पे आप यहाँ पे बाय कर सकते हो redmi note ten S। मैं यहाँ पे क्या क्या बोलने लगा हूँ आजकल। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं रोहित भाई, ये पूछते हैं, इनका भी क्वेश्चन सेम है, realme 8 प्राइस। तो अभी आपको मिलने वाला है realme 8 साढ़े तेरह हज़ार से प्रीपेड में या फिर एक्सचेंज में। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं ट्रैक्सी भाई, ये पूछते हैं iQOO Z3 offer कब आने वाला है? जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे पहले भी बताया इसी वीडियो में, अभी आप बाय कर सकते हो पंद्रह या साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये से, या फिर आप सीओडी में कूपन अप्लाई करके लेते हो तो अभी आपको पड़ने वाला है iQOO Z3 साढ़े सोलह हज़ार रुपये में। अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा का क्रेडिट कार्ड या फिर एच डी एफ सी का कार्ड लगाते हो तो यहाँ पे आपको और एक से डेढ़ हज़ार का ऑफ मिल जाएगा, मतलब कि साढ़े पंद्रह हज़ार या फिर पंद्रह हज़ार से iQOO Z3 को अभी आप बाय कर सकते हो। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं अनिल भाई, ये पूछते हैं मेरे साथ भी ऐसा हुआ तो भाई realme 8 ऑर्डर किया और नहीं रिसीव है हुआ तो 10 दिन पहले मेरा दोस्त ऑर्डर किया और नहीं आया है। तो भाई आ जाएगा, बहुत बार डिले हो जाता है कुछ प्रॉब्लम की वजह से, तो यहाँ पे आप वेट कर सकते हो। आपने ये कमेंट 4 दिन पहले किया है तो आप यहाँ पे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना क्या आपका यहाँ पे realme 8 अभी तक डिलीवर हुआ या फिर डिलीवर नहीं हुआ। अगर डिलीवर नहीं हुआ तो एक बार आप कस्टमर केयर से बात कर लेना, वे आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बता देंगे। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं डेविल स्टेटस भाई, ये पूछते हैं भाई थोड़ा हैप्पी मूड से बोल। तो भाई मैं बिल्कुल अभी हैप्पी मूड में हूँ, सॉरी अगर मैं हैप्पी मूड में नहीं वीडियो बनाता हूँ तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं हैप्पी मूड से वीडियो बनाऊँ। तो thank you review review देने के लिए। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं रितेश भाई, ये पूछते हैं एंड बेस्ट गेमिंग फ़ोन बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन यही पूछते हैं भाई मी इलेवन एक्स पर डिस्काउंट लगेगा क्या ब्रो बताओ। तो भाई मी इलेवन एक्स में डिस्काउंट आ सकता है, लेकिन आपको एक गेमिंग फ़ोन चाहिए तो realme X7 Max वगैरह हम लोगों को मिल जाता है बहुत बार अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में, या फिर Realme GT Master Edition मिल जाता है सेल में। तो यहाँ पे आप सेल का वेट करो, अगर सेल में हम लोगों को मिल जाता है Realme GT Master Edition या फिर Realme X7 Max under twenty thousand में। अगर Realme X7 Max हम लोगों को मिल जाता है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड से अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में, तो मेरे विचार से ये बेस्ट गेमिंग फ़ोन आप लोगों के लिए यहाँ पे होने वाला है। लेकिन आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। तो अगर आपको अभी जल्दी फ़ोन खरीदना है तो अभी आप लोगों को प्राइस देना पड़ेगा, मतलब कि आपको प्राइस देना पड़ेगा छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपये, क्योंकि Mi 11X का भी प्राइस है अमेजोन पे छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपये, एक्स सेवन मैक्स का भी लगभग सेम प्राइस है, जी टी नो टू का भी यहाँ पे लगभग इकतीस से बत्तीस हज़ार रुपये प्राइस है। तो यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि वेट करने, अगर आपको जल्दबाजी में फ़ोन खरीदना है तो अभी आपको यहाँ पे ज़्यादा प्राइस देना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास पैसा है, आपका आपके पास अभी फ़ोन है, उस फ़ोन से आप अभी काम चला सकते हैं, तो आराम से रहो। एक महीना में भी ऑफ़र आ सकता है या फिर दो महीने में भी ऑफ़र आ सकता है, तो यहाँ पे आप वेट कर सकते हो। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन पूछते हैं विशाल सोनू भाई, ये पूछते हैं रिसेंट जो सेल गया इलेक्ट्रॉनिक सेल वो या वैसा कोई सेल इस मंथ के लास्ट में भी आएगा ना? तो भाई मेरे विचार से इलेक्ट्रॉनिक सेल हम लोगों को पिछले महीने में मिला था, उसके पिछले महीने में भी देखने को मिला था फ्लिपकार्ट पे। तो उम्मीद करते हैं कि हम लोगों को इलेक्ट्रॉनिक सेल इस बार भी मिल सकती है। कब मिल सकती है? 25 मार्च के बाद हम लोगों को मिल सकती है इलेक्ट्रॉनिक सेल। तो यहाँ पे आप वेट कर सकते हो इलेक्ट्रॉनिक सेल का, तो हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक सेल, मतलब कि देखिए ज़्यादातर चांस है कि हम लोगों को इलेक्ट्रॉनिक सेल इसी मंथ का मतलब कि एंड तक देखने को मिल जाए। तो अगर आपको यहाँ पे वेट करना है तो वेट कर सकते हो। वैसे बिग सेविंग डे सेल का लास्ट दिन एक बार चेक कर लेना फ़ोन का प्राइस, हो सकता है कि सस्ते में मिल जाए बहुत सारा फ़ोन। तो दोस्तों फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दे, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हाँ इस वीडियो को शेयर करना ना भूले। तब तक के लिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।